पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
बाहुबली और BJP के कद्दावर नेता के बीच में हो गई भिड़ंत। दरअसल पूरा मामला निकलकर सामने आता है कि आनंद मोहन और BJP के जो विधायक हैं उनके बीच में जोरदार भिड़ंत हुई है। नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं Bharat Live. 23 तारीख को BJP कोर कमेटी की बैठक बुलाई गई थी। इस बैठक में तमाम जो उम्मीदवार हैं वो पहुंचे हुए थे। ऐसे में लवली आनंद भी इस बैठक में पहुंचे हुए थे, लेकिन लवली आनंद के साथ साथ आनंद मोहन भी उस बैठक में पहुंच जाते हैं। उसके बाद मामला जो है वो गर्म हो जाता है और आनंद मोहन जैसे ही BJP के विधायक पवन जायसवाल को देखते हैं वो भड़क जाते हैं। वो पवन जायसवाल को तू तड़ाक करके बात करने लगते हैं। बात इतना ज़्यादा बढ़ जाती है कि पवन जायसवाल चेतावनी दे देते हैं। जी हाँ, पूरा खबर निकलकर सामने आ रहा है कि 23 तारीख को BJP कोर कमेटी की बैठक बुलाई गई थी, जिसमें BJP के तमाम जो बड़े नेता हैं वो पहुंचे हुए थे, तमाम एनडीए के जो उम्मीदवार हैं वो भी पहुंचे हुए थे। लेकिन इस बैठक में रणनीति बनानी थी कि आगामी जो चुनाव होने वाली है फेस की, उसकी तैयारी किस तरीके से की जाए। लेकिन उस बैठक में नाकाम हो जाती है क्योंकि वहां पर लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है, वहां पर विवाद बढ़ जाता है और ये विवाद आनंद मोहन और पवन जायसवाल के बीच में होता है। दरअसल पूरा खबर निकलकर ये सामने आ रहा है कि पवन जायसवाल पर आनंद मोहन कई गंभीर आरोप लगाते हैं। वो कहते हैं कि इनकी साठगांठ महागठबंधन के नेताओं के साथ निकलकर सामने आ रही है। उसके बाद पवन जायसवाल जो है वो आनंद मोहन को चेतावनी दे देते हैं और कहते हैं कि अगर आप महागठबंधन के नेताओं के साथ अगर फोटो आए आए तो वो सही है, लेकिन अगर हम शादी समारोह में महागठबंधन के नेताओं को अगर मिल लेते हैं या एक फ़ोटो आ जाती है तो वो गलत है, आप बैठे तो सही है, अगर हम बैठ गए तो गलत है। ये विवाद इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि पवन जायसवाल सीधा चेतावनी दे देते हैं कि हम नीतीश कुमार के तमाम उम्मीदवारों का विरोध करेंगे इस बार। अब देखने वाली बात होगी कि जो बैठक रणनीति के लिए बुलाई गई थी वो बैठक जो है वहीं पर ख़त्म हो जाती है और सीधा चेतावनी देने के बाद पवन जायसवाल बैठक को छोड़कर निकलने लगते हैं। लेकिन उसके बाद जो BJP के बड़े नेता होते हैं वो पवन जायसवाल को समझाने की कोशिश करते हैं। मामला बिगड़ता हुआ देख तमाम लोग पवन जायसवाल को समझाने की लगातार कोशिश कर रहे थे, लेकिन पवन जायसवाल चेतावनी देकर सीधा-सीधा वहां से निकल जाते हैं। अब देखने वाली बात होगी कि क्या कुछ इस मामले में निकलकर सामने आता है। क्या सच में पवन जायसवाल जो है लवली आनंद का विरोध करेंगे, नीतीश कुमार के तमाम उम्मीदवारों का विरोध करेंगे? लेकिन ये मामला जो है इस वक्त बेहद गर्म हो गई है। एक तरफ हम आपको बता दें कि तू तड़ाक से जो शुरू हुआ था विवाद, वो विवाद जो है अब सीधा चेतावनी तक आ गई है। BJP के आला नेता जो है वहां तक पहुंच गई है और अब इस मामले को खुद BJP हैंडल करने की कोशिश कर रही है। लेकिन इतने आसानी से ये बैठक नहीं रुकने वाली है, इतने आसानी से ये जो विवाद हुई थी ये नहीं रुकने वाली है, क्योंकि पवन जायसवाल ने सीधा-सीधा चेतावनी दिया है कि हम किसी से डरने वाले नहीं हैं और हम लवली आनंद का लगातार अब विरोध करेंगे। वैसे में लवली आनंद नीतीश कुमार के पार्टी से इस वक्त चुनावी मैदान में उतरी है, जो लवली आनंद के लिए भी मुश्किल हो सकता है। वहीं पर पवन जायसवाल ने सीधा चेतावनी देते हुए कहा था कि तीन लाख वोटर जो हैं वो हमें विधायक बनाते हैं और आप हमारे साथ तू तड़ाक करके बात नहीं कर सकते हैं। वैसे में अब देखने वाली बात होगी कि आनंद मोहन क्या कुछ करते हैं, क्या दोनों का जो ये मामला इस वक्त गरमाया है वो मामला शांत होता है या नहीं। तो ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा हमारे साथ। दीजिएगा इजाज़त, धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।